हेलो दोस्तों, मैं कन्हैया एक बारी फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Hinglish Gyan पे, जहां पे आपको स्कूल, कॉलेजेस एंड स्टडी से जुड़ी टिप्स एंड अपडेट्स मिलती रहती हैं। तो दोस्तों, delhi university की तरफ से बीएड की थर्ड कट ऑफ लिस्ट जो कि 7 दिसंबर 2021 को आनी थी वो आ चुकी है एंड I hope आप सभी ने वो देख ली होगी एंड अपने नाम उसमें चेक कर लिए होंगे। तो जिनके नाम है उस लिस्ट में तो उनको तो बहुत बहुत बधाई एंड कॉन्ग्रेचुलेशन, बट जिनका नाम नहीं है तो वो अभी ये जो कट ऑफ का एनालिसिस है वो ज़रूर देखें एंड इससे आपको एक अंदाज़ा भी हो जाएगा कि लाइक फोर्थ कट ऑफ आएगी या नहीं आएगी, या फिर आएगी तो उसमें कितने का डिक्रीजमेंट हो सकता है एंड कितने उसमें Highest and Lowest Marks रह सकते हैं। तो इसी तरह जो थर्ड कट ऑफ थी उसमें भी हम देखेंगे कि क्या Highest एंड क्या लोएस्ट मार्क्स रहते हैं एंड कितने बच्चों का एडमिशन हुआ है पेडागोजी एंड Category वाइज। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं एंड इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पे delhi university से आने वाली प्रत्येक इन्फॉर्मेशन एंड अपडेट्स देखने को मिलती रहती है। साथ ही साथ जो कट ऑफ्स आ रही है उनका एनालिसिस भी आपको मिलता रहता है, क्योंकि अभी तक जितनी भी कट ऑफ्स आई है लाइक फर्स्ट सेकंड, तो उसका एनालिसिस भी हमने करके आपको दिखाया था पेडागोजी एंड Category वाइज कि कितने बच्चों का एडमिशन हुआ है एंड कितने तक हुआ है। तो चलिए इस वीडियो में भी देख लेते हैं। सोशल साइंस का बात करें तो पहले जनरल Category का देखते हैं। तो जनरल Category के जो मार्क्स रहे हैं Highest वो 230 रहे हैं एंड 230 से लेकर 226 मार्क्स तक सात बच्चों के एडमिशन हुए हैं इस लिस्ट में जनरल Category के लिए। ओबीसी की बात करें तो 216 रहा है Highest Marks and Lowest Marks, क्योंकि इसी पे ही दो बच्चों के एडमिशन हुए हैं। और फिर एससी Category में आपकी जो कट ऑफ है वो क्लोज हो गई है थर्ड कट ऑफ में ही सोशल साइंस के लिए। एसटी में भी ये 190 पे ही एक बच्चे का एडमिशन हुआ था। एंड पहले जो हमने वीडियो अपलोड करी थी जिसमें हमने थर्ड कट ऑफ की डिक्रीजमेंट के बारे में बात करा था कि कितने तक बच्चों का एडमिशन हो पाएगा, तो ऑलमोस्ट अगर आप वो वीडियो देखें तो उसका जो एनालिसिस था वो परफेक्ट बैठता है। लाइक हमने बोला था कि एससी Category में वो क्लोज हो जाएगी सीटें, तो लाइक आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एससी की क्लोज हो गई है एंड हमने वहाँ पे एसटी की भी क्लोज होने की संभावना बताई थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एसटी का एक रेयर बच्चा ही है जो जिसका एडमिशन हुआ है 190 मार्क्स पे एंड अब जो थर्ड से फोर्थ कट ऑफ आएगी उसमें एससी के लिए सीट्स क्लोज हो जाएगी एंड एसटी के लिए भी क्लोज हो जाएगी। खैर एससी के लिए तो है ही, एसटी के लिए सीट्स उसमें क्लोज हो जाएगी एंड मोस्ट प्रोबेबली उसमें ओबीसी के लिए भी क्लोज हो जाएगी, ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ, क्योंकि दो ही बच्चों का एडमिशन हुआ है थर्ड में एंड फोर्थ में मोस्टली यार सीटें क्लोज हो ही जाती हैं, क्योंकि सीट्स ऑलमोस्ट फुल हो जाती हैं एंड सीट्स क्लोज हो जाती है फोर्थ में। लास्ट ईयर की भी कट ऑफ देखें तो आप फोर्थ में पाएंगे कि मोस्ट ऑफ the जो पेडागोजी एंड Category है उसमें सीट्स क्लोज हो जाती हैं लाइक ओबीसी एससी एसटी में, ठीक है। बाकी फिर देख लेते हैं ईडब्ल्यूएस का देखें यहाँ पे तो 216 मार्क्स इनके Highest रहे हैं एंड 212 मार्क्स पे तीन बच्चों के एडमिशन हुए हैं। तो ये सोशल साइंस पेडागोजी में बच्चों के हाईएस्ट एंड लोएस्ट मार्क्स रहे हैं उनके Category वाइज। इसके अलावा फिर साइंस का देख लेते हैं, तो साइंस में हम जनरल Category की बात करें तो जनरल Category के Highest Marks रहे हैं 239 एंड लोएस्ट रहे हैं 236। एंड जो हमने एक्सपेक्टेड किया था वो भी कुछ इसी के आसपास था। तो ये आप देख सकते हैं कि हमारा जो एनालिसिस था वो प्रिडिक्शन वाला वो परफेक्ट ही था। एंड इसमें पाँच बच्चों के एडमिशन हुए हैं साइंस Category में जनरल के लिए। इसी तरह ओबीसी में देखें तो 228 से लेकर 227 तक तीन बच्चों के एडमिशन हुए हैं। फिर एससी Category में केवल एक बच्चे का एडमिशन हुआ है 216 मार्क्स पर। एंड सेम एसटी के लिए यहाँ पे सीट्स क्लोज हो गई है। और ईडब्ल्यूएस Category में भी केवल एक ही बच्चे का एडमिशन हुआ है साइंस पेडागोजी में, वो है 235 पर। और जैसे कि जो सेकंड कट ऑफ चल रही थी साइंस के लिए वो तो वो 241 पे क्लोज हो गई थी, बट यहाँ पे अभी आप अच्छा खासा डिक्रीजमेंट आप देख सकते हैं कि 236 तक ये कट ऑफ आ गई है। एंड मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है तो जो फोर्थ कट ऑफ आएगी उसमें ये आपकी कट ऑफ 230 तक चली जाएगी, ठीक है। बट फिफ्थ तक तो ऑलमोस्ट ये क्लोज हो ही जाएगी जनरल के लिए भी एंड ऑल Category के लिए भी। बाकी फोर्थ तक अगर आपके मार्क्स बन रहे हैं 230 या 228 भी बन रहे हैं तो still wait for the fourth cut off and उसमें आप देखिएगा ज़रूर अपना, ठीक है। बाकी लैंग्वेज का देख लें तो लैंग्वेज में जनरल Category के जो Highest Marks रहे हैं वो 225 रहे हैं एंड 225 से लेकर 223 मार्क्स तक बच्चों के एडमिशन हुए हैं, जिसमें पाँच बच्चों का एडमिशन हुआ है। फिर उसी तरह ओबीसी में 207 मार्क्स से लेकर 204 मार्क्स तक चार बच्चों के एडमिशन हुए हैं। एससी, एसटी एंड ईडब्ल्यूएस इन सभी के लिए सीट्स क्लोज हो गई है लैंग्वेज पेडागोजी में। एंड जैसा कि हमने प्रीडिक्शन वाली वीडियो में ही बताया था कि इन Category के लिए सीट्स क्लोज हो जाएंगी लैंग्वेज में, क्योंकि जो सेकंड कट ऑफ आई थी उसमें केवल एक ही एक बच्चे का एडमिशन हो रहा था लैंग्वेज पेडागोजी में एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस के लिए, तो मोस्ट प्रोबेबली जो सीटें थी वो क्लो-, क्लोज होनी ही थी। एंड जैसा कि ये थर्ड कट ऑफ देख सकते हैं तो इसमें क्लोज हो ही गई है, ठीक है। बाकी होम साइंस में देखें तो होम साइंस में स्टिल बच्चों के एडमिशन हो रहे हैं जनरल Category में एंड ये कट ऑफ 140 से 125 तक बच्चों के, बहुत बच्चों के एडमिशन हुए हैं। एंड ये कट ऑफ अभी और जाएगी, I think ये 110 मार्क्स तक कट ऑफ गिरेगी। बाकी फिर ओबीसी में देखें तो 107 से 101 तक बच्चों के एडमिशन हुए हैं। ओबीसी में भी अच्छे खासे बच्चों के एडमिशन हुए हैं, बट एससी में थोड़े कम बच्चों के एडमिशन हुए हैं, लाइक 5 और 6 कह सकते हैं। तो एससी के जो Highest Marks हैं वो 115 एंड लोएस्ट 110 मार्क्स तक बच्चों का एडमिशन हुए हैं और इसमें एसटी एंड ईडब्ल्यूएस Category के लिए सीट्स क्लोज हो गई है। एंड मोस्ट प्रोबेबली जो फोर्थ कट ऑफ होगी शायद उसमें एससी के लिए सीट्स क्लोज हो जाए या फिर एक दो के एडमिशन होंगे। बाकी फिर कॉमर्स में देखें तो कॉमर्स में जनरल Category का आप देख सकते हैं 216 मार्क्स से 215 मार्क्स दो बच्चों के एडमिशन हुए हैं, जिसके एक के 216 हैं दूसरे के 215 मार्क्स हैं। ओबीसी Category में 193 से 190 तक तीन बच्चों के एडमिशन हुए हैं इस बीच। फिर इसी तरह एससी Category में 200 पे एक बच्चे का एडमिशन हुआ है और एसटी के लिए ये सीट्स क्लोज हो गई है। फिर इसी तरह ईडब्ल्यूएस में 179 पे एक बच्चे का एडमिशन हुआ है कॉमर्स पेडागोजी में। तो ये था पूरा एनालिसिस थर्ड कट ऑफ का। I hope आपको समझ आ गया होगा कि अपनी पेडागोजी में कितनी कट ऑफ चल रही है एंड कितना तक डिक्रीजमेंट हो रहा है। बाकी फोर्थ कट ऑफ के लिए आप स्टिल वेट कीजिए, फोर्थ कट ऑफ जैसा ही आएगी हम आपको अपडेट करेंगे अपने telegram के माध्यम से भी एंड अपने चैनल के माध्यम से भी। बाकी ये एनालिसिस का पीडीएफ पाने के लिए आप telegram को ज्वाइन कर सकते हैं। telegram पे मैं ये पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां से ये अच्छे से देख पाएंगे। बाकी यही थी आज की video. I hope you like it and जो भी डाटा इसमें सेट किया है उसका काफ़ी अच्छे से एनालिसिस करके हमने जो कट ऑफ थी उसको करके डाटा निकाला। एंड इस तरह की काफ़ी वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगी जिसमें हमने ऐसा एनालिसिस करके दिखाया है जो भी अभी तक कट ऑफ्स आई हैं। बाकी मिलते हैं इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए। And bye bye, thank you and all the very best for your next journey and next preparation. Thank you so much.